दोस्तों, आज तक आपने कई जीवों के अंडे देखे होंगे जो देखने में साधारण से होते हैं, लेकिन आज हम आपको ऐसे अंडे दिखाने वाले हैं जिन्हें शायद ही आपने पहले कभी देखा होगा। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना। आपको इनमें से कौन से जीव के अंडे सबसे अनोखे लगे, हमें नीचे कमेंट करके बताना जरूर।
दोस्तों, ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए सबसे पहले आप उस लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर बाजू वाले बेल पर क्लिक करके ऑल का ऑप्शन जरूर सिलेक्ट कर लें।
दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत अलग और इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं।
एलिफेंट बर्ड, अगर इस पक्षी के साइज की बात की जाए तो ये इंसानों से काफी बड़े होते थे। एलिफेंट बर्ड, आज यह पक्षी लुप्त हो चुके हैं, पर जब प्राचीन समय में यह जीव इस धरती पर मौजूद थे तब इनके अंडों का साइज तीन मीटर तक होता था। वहीं अंडों का वजन 10 किलो के लगभग होता था।
यह एलिफेंट बर्ड का अंडा है जो आज से करीब 200 साल पहले अफ्रीका के मेडागास्कर में पाया जाता था। बताया जा रहा है कि इसकी नीलामी के माध्यम से यह अंडा पचास हजार पाउंड तक में बिकने वाला है। खास बात यह है कि यह अंडा अब तक मिले दुनिया के सबसे पुराने अंडों में से एकमात्र है, जो सबसे बड़ा और सही दशा में है। इस अंडे का आकार इतना बड़ा है कि इसे लेकर कोई भी व्यक्ति डर सकता है। ये अंडे शुतुरमुर्ग के सात अंडों, मुर्गे के सौ अंडों और हमिंग बर्ड के बारह हजार अंडों के आकार के बराबर है।
स्वागत है दोस्तों आपका हमारे channel scoop of the day में। तो दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए।
tinamou. दोस्तों, आपने यह पक्षी शायद पहली बार देखा होगा, क्योंकि tinamou की पॉपुलेशन बहुत ही कम है, इसलिए इसके बारे में ज़्यादातर लोग नहीं जानते। और इसका एक कारण यह भी है कि यह पक्षी बहुत ही गुप्त जीवन गुजारता है। दुनिया में tinamou की कुल सैंतालीस स्पीसीज हैं, लेकिन खास बात यह है कि इस पक्षी के अंडे दुनिया के तमाम पक्षियों के अंडों से अलग होते हैं। इनके अंडे स्मूथ, शाइनी और ब्राइट कलर के होते हैं। मादा पक्षी अंडे देकर वहां से चली जाती है, नर पक्षी इन अंडों की हिफाजत करते हैं। इस पक्षी के अंडे अलग-अलग कई कलर में होते हैं, जैसे येलो, ग्रीन, ब्लू, ग्रे और लाल कलर के भी होते हैं। इनकी शेप बिल्कुल मुर्गी के अंडे की तरह ही होती है, लेकिन ये दिखने में इतने ब्राइट होते हैं कि किसी खिलौने की तरह नजर आते हैं।
शुतुरमुर्ग का अंडा दुनिया में किसी भी परिंदे का सबसे बड़ा अंडा समझा जाता है। इस वक्त दुनिया में मौजूद जितने भी परिंदे हैं उन सबसे बड़ा अंडा शुतुरमुर्ग का अंडा होता है। इसका वज़न बिलउमूम डेढ़ किलो से लेकर दो किलो के दरमियान होता है और ये इसका जो बच्चा है अंडे से तकरीबन बयालीस दिन के बाद निकलता है। इसके अलावा जो इस अंडे का शेल है वो डेकोरेशन पीसेस के तौर पे इस्तेमाल होता है।
Horn and ghost shark. इस शार्क के अंडे दिखने में बड़े अनोखे और काले रंग के होते हैं। इसके अंडे स्पाइरल शेप में होते हैं, जो कि दिखने में कुछ हद तक एक स्क्रू जैसे ही दिखते हैं। अंडे देने के बाद ये शार्क उन्हें अपने मुंह से पकड़कर पानी के नीचे पत्थरों में फंसा देती है, जिसमें इन अंडों को समुद्र के बाकी दूसरी जीवों से खतरा ना हो, और फिर अंडे अपने आप ही हैच होकर अपना खुद का जीवन खुद ही बिताना शुरू कर देते हैं। ऐसा एक और अजीब अंडा कार्टिलाजिनस फिश में पाया जाता है, जिसे घोस्ट शार्क के नाम से जाना जाता है, और इनके अंडे पूरे काले रंग के होते हैं और कुछ इस तरह दिखते हैं, जो कि समुद्र की सबसे ज्यादा गहराई में पाए जाते हैं, और इसी वजह से इनके अंडों को बहुत कम लोगों ने देखा है।
अफ्रीकन jacana इनके अंडे गोल्डन कलर के होते हैं, जिन पर ब्लैक लाइंस होते हैं और जो देखने में सच में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। अफ्रीकन jacana भी अपना घोंसला पानी पर तैरता हुआ बनाते हैं। यह बर्ड मछलियों का शिकार करते हैं और ज्यादा रिसोर्सेस वाली जगहों पर अपने अंडे देते हैं। बच्चे बाहर आने के बाद मेल बर्ड उन्हें अपने पंखों के नीचे रखते हैं ताकि बच्चे सुरक्षित और गर्म रहे। फीमेल बारिश के मौसम में सात से आठ अंडे देती है। इनके अंडे गोल्डन कलर के होते हैं, जिन पर ब्लैक लाइंस होते हैं और जो देखने में सच में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं।
येलो हेडेड जॉफिश। मछलियों के अंडों के बारे में जानना तो आम बात है, लेकिन अभी आप जो मछली देखने वाले हैं वो इन सब में बेहद अलग है, क्योंकि इनके अंडे देने से लेकर हैच होने की प्रोसेस बड़ी अनोखी है। फीमेल्स जब अंडे देने के बाद मेल उन अंडों को अपने मुंह में रख लेते हैं। ये मछली एक बार में तकरीबन 200 से 300 अंडे देती है, यानी कि ये जॉफिश अपने मुंह में एक बार में तकरीबन 200 से 300 अंडे पाल रही होती है, जो कि बहुत ज्यादा है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कुछ खाते वक्त अंडों को कहाँ रखते होंगे, लेकिन हम आपको बता दें जब तक ये अंडे पूरी तरह से हैच नहीं हो पाते तब तक ये मछली कुछ भी नहीं खाती और उनकी बाकी समुद्री जीवों से रक्षा करती है। उसे अपने खाने के लिए अंडों के हैच होने का सब्र रखना पड़ता है। caecilian. इस तरह के कीड़े हमें बहुत सी जगह पर देखने को मिल जाते हैं, जो कि बड़ी आम बात है, लेकिन इनके अंडे कैसे होते हैं ये शायद ही आपने इससे पहले देखा होगा। ये जब भी ब्रीडिंग के सीजन में होते हैं तभी अपने ग्रुप के साथ ही होते हैं, जिसमें 200 तरह की अलग-अलग प्रजातियां शामिल होती है, और ये अंडे भी 200 तरह की अलग-अलग प्रजातियों को ही देते हैं, जो कि दिखने में बिल्कुल एक जैसे और ट्रांसपेरेंट होते हैं, जिसमें अंडे के अंदर चल रही प्रक्रिया को हम साफ-साफ और आसानी से देख भी सकते हैं। लेकिन ये बहुत छोटे होते हैं। अंडों से निकलने के बाद ये जीव करीब एक हफ्ते के अंदर ही एडल्ट साइज तक पहुंच जाते हैं। ये एकमात्र ऐसा जीव है जिसकी ग्रोथ इतनी जल्दी होती है। Southern cassowary eggs. Southern cassowary ये पक्षी उड़ नहीं सकते, जो कि ऑस्ट्रेलिया की खास प्रजातियों में से एक है। ये पक्षी अपने बड़े काले पंख और नीले मुंह की वजह से ज्यादा मशहूर है। इतना ही नहीं, ये पक्षी दुनिया का दूसरा सबसे वजनदार पक्षी भी है। इनकी सुंदरता पर मत जाइए, क्योंकि ये जितने सुंदर दिखते हैं उतने ही आक्रामक भी होते हैं। इनके अंडों की बात करें तो southern cassowary के अंडे गहरे हरे रंग के होते हैं और इनकी साइज की बात करें तो ये शुतुरमुर्ग के अंडों से थोड़े से छोटे होते हैं।
शुतुरमुर्ग के अंडे भले ही बड़े हों, लेकिन ये दिखने में नॉर्मल होते हैं। लेकिन कसौवरी के अंडे बड़े होने के साथ साथ दिखने में इनके जैसे ही सुंदर होते हैं, बिल्कुल किसी हरे जेमस्टोन की तरह। और अंडे देने के बाद ये बर्ड और भी ज्यादा आक्रामक स्वभाव के हो जाते हैं, जिससे वो अपने अंडों को दूसरे जानवरों से बचा सके। और जब ये अंडे हैच हो जाते हैं तब ये बर्ड करीब नौ महीनों तक अपने बच्चों के साथ उनका ख्याल रखते हैं और नौ महीने पूरे होने के बाद उन्हें खुद का ध्यान खुद ही रखना पड़ता है। पैसिफिक व्हाइट स्केट। दोस्तों, ये जल प्राणी बहुत ही अलग किस्म का प्राणी होता है। ये एक सफेद रंग की अजीब सी मछली है। इसके अंडे भी उतने अजीब होते हैं। आपको ये छोटे से बैग्स दिख रहे होंगे, दरअसल इसी में इस सफेद प्राणी के अंडे हैं। ये प्राणी अपने अंडे गहरे समुद्र में ठंडे पानी में बैग्स नुमा चीज में रख देते हैं। ये बैग्स आपको किसी मास्क की तरह लगेंगे, जबकि इसी में इस सफेद मछली के अंडे होते हैं। इसमें छोटी-छोटी दरारें होती है जिनमें ऑक्सीजन इन अंडों तक पहुंचती है। ये सफेद अंडे और इन अंडों से बच्चों के निकलने की प्रक्रिया हैरान कर देने वाली है।
ऑक्टोपस। फीमेल ऑक्टोपस अपनी जिंदगी में सिर्फ एक बार ही अंडे देती है। अंडे देने के लिए फीमेल ऑक्टोपस किसी समुद्री गार या फिर किसी बड़े पत्थर के नीचे चली जाती है। वहां जाकर वह घोंसला बनाती है और एक बार में लगभग अस्सी हजार अंडे देती है और मदर ऑक्टोपस इन अंडों को रॉक सीलिंग पर गुच्छों में लटका देती है। यह देखने में ऐसे लगते हैं जैसे किसी अंगूर के गुच्छे हों। हर गुच्छे में मात्र बीस अंडे होते हैं। फीमेल ऑक्टोपस हमेशा अंडों के पास होती है। वह बिना कुछ खाए पिए अंडों की हिफाजत करती है और जैसे ही अंडों से बच्चे बाहर आते हैं, फीमेल ऑक्टोपस भूख से मर जाती है। इस तरह फीमेल ऑक्टोपस पूरी जीवन में सिर्फ एक बार ही अंडे देती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।